क्या प्रेमानन्द बाबाजी श्रीकृष्ण के अफ्तार है? आजकल एक बाबा बहुत ही वाइरल हो रहे हैं नहीं दीरेंद्र शास्त्री नहीं बलकि हम प्रेमानन्द बाबाजी के बारे में बात कर रहे हैं प्रेमानन्द बाबा को श्रिक्रेश्निका अफ्तार कह जा रहा है इनकी दोनु किड्नी खराब हो चुकी है ये मानते हैं कि इनके अंदर कुछ ऐसा है जो इनसे सब कुछ करवाता है इतना ही नहीं विराट कोली और अनुषका शर्मा भी इनका अशिरवात ले चुके हैं मशूर शिक्षक ओजा सर इनकी तारीव करते नहीं ठकते क्या सच में ये बाबा भगवान के अफ्तार है क्या है इनकी जीवन यात्रा और कैसे आप भी इनके दर्शन पा सकते हैं आए समझने हैं आज की इस विडियो में कहानी शुरू होती है उत्रपरदेश के कालपूर के छोटे से गाउं सरसौल से जहां इनका जन्व हुआ बचपन में लोग इनने अनिरुत कुमार पांडे के नाम से जानते थे ये शुरू से ही पीले वस्तर धारन करते थे जसकी वज़ा से इनने पीले बाबा के नाम से भी जाने जाने लगा इनके माता पिता का नाम श्री शंबु कुमार जी पांडे और रमा पांडे था प्रेमानन जी को शुरू से ही अध्यात्मु से काफी लगाव था इसका एक कारण ये भी था कि इनके पिता जी और दादा जी भी सन्यासी थे शुरू से ही इने गंगा नदी किनारे बैटने का पेहत शौक था अध्यात्मु से लगाव के कारण प्रेमानन जी महाराज ने पेहत कम उम्र से ही हनुमान चालिसा पढ़ना शुरू कर दिया था प्रेमानन जी ने ज्यादा पढ़ाई तो नहीं की है ये नवी कक्षा तक पढ़े है जब प्रेमानन जी महाराज पांचवी कक्षा में थे जिस समय बच्चे खेल कूत करते हैं उस समय इनों ने गीता शुरी सुक सागर पढ़ना शुरू किया उसकूल में पढ़ाई के दोरान उनके मन में बहुत सारे सवाल उठते थे उत्तर निकालने के लिए उन्होंने शुरी राम और शुरी कृष्ण गोवे नरे मुरारी का जाप किया इनका मन शुरू से ही भगवान को ढूडने के लिए बोलता था लेकिन उम्र छोटी होने के कारण ये कहीं जा भी नहीं सकते थे फाइनली जब वे नवी कक्षा में आये यानि जब बोल्ड की तैयारियां शुरू होती हैं तब उन्होंने ईशुर की खोश करने के लिए अध्यात्मिक जीवन चीने का द्रड निश्चे कर लिया था उसके लिए ये वे सब कुछ त्यागने को तैयार थे उन्होंने अपनी मा को भी इस डिसीजन के बारे में बताया उस समय उनकी उम्र मातर 13 वर्ष की थी खेर काफी सोचने समझने के बाद 13 साल के उमर में इन्होंने घर को त्याग दिया सबसे पहले घर छोड़ने के बाद प्रेमानन जी को नेस्ठिक ब्रह्मचरिय में दिक्षित किया गया था उनका पहली बार नाम बदला गया और नाम पढ़ा आनंद स्वरू ब्रह्मचरिय यहां से शिक्षा पाने के बाद इन्होंने सन्यास को सुईकार किया इसे सुईकारने के बाद इनका एक और नाम पढ़ा यह नाम था स्वामी आनंद अश्रम खेर यहां तक आते आते उनके अंदर ईश्वर को खोजने की बेचानी काफी बढ़ गई थी, अब वे अपना जाधा समय अकेले में बिताना पसंद करते हैं, एक दिन ऐसे ही वे अकेले बैठे हुए थे, फिर होता ये है कि कोई अंजान सादू उनके पास आता है, और कहता है कि महराज काशी के एक विश्व विध्याले में रास लीला का आयोजन हो रहा है, बस फिर प्रेमानन जी भी रास लीला देखने पहुँचे, लेकिन उन्हें क्या मालूम था कि शिरिकरश्न की रास लीला उनके रदे में वस जाएगी, और उसके पस्चाद भी एक महराज न रास लीला देखी, लेकिन रास लीला करने आये हुए विरंदावन से कलाकार के जाने का समय आ चुका था, तब महराज जी ने सोचा कि अब ये सब यहाँ से चले जाएंगे, मेरा क्या होगा, बस उसी दिन महराज प्रेमानन विरंदावन पहुँच गए, और जाकर वहां ब्रह्मन करने लगे, प्रेमानन जी महराज को विरंदावन वाले महराज नाम से भी जाने जाते हैं, शिरी प्रेमानन जी महराज को समय के बाद स्वामी जी की सलह से और शिरी नारायन दास भक्त माली के एक शिश्य की मदद से मतुरा जाने को तयाग में, दोस्तों, आज क इस समय में विरंदावन में एक अध्यात्मिक और्गनाइजेशन है जसकी स्थापना प्रेमानन महाराज जी के द्वारा हुई है। वो भी लगभग 17 सालों से फिर भी ये जीवित है। हाला कि सोचने वाली बात तो ये थी कि वो विराट कोली और उनुष्का शर्मा को जानते तक नहीं थे। हला कि जब लोगों ने उनका परीचे कराया भी तो बाबा ने कोई विशेश प्रक्रिया नहीं दी। समान्य भक्तों की तरह उन्हें आशिर्वात दिया। उनका नंबर सार्जोनिक नहीं किया हुआ है। अगर आप उनके दर्शन करना चाते हैं तो इस पते पर संपर्ग ज़रूर करें। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजेगा।